हाँ जी फ्रेंड्स, क्या हाल चाल। Welcome with Kritika Saw. So guys, आज काफ़ी दिनों के बाद, मतलब काफ़ी समय हो गया है एंड काफ़ी समय हो जाने के बाद फिर से कुछ ऐसी न्यूज़ सामने आ रही है, कुछ ऐसी बातें सामने आ रही हैं, कुछ ऐसे वीडियोस सामने आ रहे हैं जिसके बेसिस पे फिर से Ibrahim फैमिली को गलत साबित करने की कोशिश की जा रही है। मतलब ये दिखाने की कोशिश की जा रही है कि Ibrahim फैमिली की असलियत क्या है एंड वो भी विथ प्रूफ। तो ये बात कोई और नहीं बल्कि Ibrahim फैमिली के खुद के अपने Parivaar के सदस्य ही बोल रहे हैं। उन्होंने ही वीडियो डाला है, उन्होंने ही वीडियो में सच्चाई बताई है और वो सच्चाई क्या है वो आगे चल कर के मैं आपको बताऊंगी। लेकिन वो कहते हैं ना कि इंसान का अपना दुश्मन उसका खुद का Parivaar होता है, उसके अलावा बाहर वाला उसका दुश्मन नहीं होता। आपके खुद के Parivaar को ही आपके बारे में सब कुछ पता होता है, आपकी असलियत पता होती है एंड वही आपका दुश्मन बन कर करके लोगों के सामने आपकी असलियत लाता है जिसे आप लोगों से छुपाने की कोशिश करते हो। तो वही चीज़ हुई है। Ibrahim फैमिली के हर एक मेंबर ने जितनी अपनी असलियत लोगों से छुपाने की कोशिश की है, उतना ही ज़्यादा उनके अपने Parivaar वालों ने ही उनकी असलियत सामने लाई है। तो ये Parivaar वाला कोई और नहीं बल्कि वही इंसान है जो कुछ टाइम पहले Ibrahim फैमिली के ऊपर में वीडियोस डालता था, उनकी असलियत दिखाता था। Then फिर Ibrahim फैमिली की प्रेशर में आकर के वीडियोस डिलीट कर दिया। Then फिर उसने एक नानी का वीडियो अपलोड किया था जिस पे नानी की सारी सच्चाई सामने आई थी, नानी की पोल खोल दी गई थी। फिर Ibrahim फैमिली का प्रेशर आया, then फिर उसने वीडियो डिलीट कर दिया। फिर उसने एक वीडियो डाला दादी के ऊपर में, यानी कि सुटारा बेगम की सास के ऊपर में, कि किस तरह से उनकी डेथ हुई थी एंड डेथ के टाइम पे कोई भी वहाँ नहीं गया था एंड चोरी छुपे जैसे जो हुआ, जब जो मिला, जैसे हुआ वैसे ही उनका क्रियाक्रम कर दिया गया ताकि मीडिया के सामने ये सारी बातें नहीं हुई। तो ये इस वीडियोस भी डालने के बाद कुछ टाइम के बाद इस वीडियो को अनलिस्टेड कर दिया गया, प्राइवेट कर दिया गया एंड then finally video को डिलीट कर दिया गया। तो ये बंदा आप लोग समझ ही चुके हैं कि ये बंदा कोई और नहीं बल्कि वही आमिर जहांगीर है, जिन्होंने कुछ टाइम पहले बहुत ही दावे किए थे कि वो आ कर कर के सबूत के साथ में सब कुछ दिखाएंगे, ये करेंगे वो करेंगे, जो कि अभी तक कोई सबूत आया नहीं है। तो उसी इंसान ने एक बार फिर से जलते हुए कोयले पे, जलते हुए आग में घी डाला है और फिर से माहौल को गर्म किया है एक नए वीडियो के साथ में, जिसमें उसने Ibrahim फैमिली की असली सच्चाई सबूतों के साथ दिखाने की बात की है।
तो Ibrahim फैमिली की असलियत जो आमिर जहांगीर है, उनका मुंह बोला भाई, उसने एक वीडियो डाला है आज से 5-6 दिन पहले कि इस वीडियो में वो जो है वो असलियत दिखाएगा, सच्चाई दिखाएगा Ibrahim फैमिली के बारे में, Ibrahim फैमिली के हर एक मेंबर के बारे में कि किस तरह से वो लोग झूठ बोलते हैं, किस तरह से वो लोग नेगेटिविटी फैलाते हैं। एंड उसने अपने उस वीडियो में जो शब्द बोले थे वो उसके शब्द ये थे कि आज के बाद मैं कोई भी वीडियो किसी भी के कहने पर भी डिलीट नहीं करूँगा, चाहे कितना बड़ा भी कोई भी सोर्स क्यों ना आ जाए। एंड आज तक मैंने आपको जो भी बातें बताई हैं, जो कुछ भी बोला है वो सब सच है, उसमें कोई भी झूठ नहीं है। लेकिन अदालत को सबूत की ज़रूरत पड़ती है, बिना सबूत के अदालत किसी भी बात को सच नहीं मानता। तो आप लोग को भी सबूत की ज़रूरत है। मैं कितना भी कुछ भी कह लूँ कि ये सच है ये गलत है तो आप बिलीव नहीं करोगे, आपको सबूत चाहिए। तो मैं इस बार जो नया वीडियो लाऊंगा वो बाकायदा सबूत के साथ लाऊंगा, तो आप लोग थोड़ा इंतज़ार करिए, मुझे थोड़ा वक्त दीजिए। ये गाजर पापड़ खीरा ये सब रूखा सूखा बहुत हो गया, अब मैं मसालेदार वीडियो लाऊंगा जिसमें सबूत के साथ आपको असलियत बताऊंगा कि कौन सही है कौन गलत है। एंड किसी के भी कहने पर अब मेरे ब्लॉग से, मेरे चैनल से वो वीडियो कभी भी डिलीट नहीं होगा। तो ये थे उस शख्स के बोल, यानी कि आमिर जहांगीर के बोल। ने अपने 5 दिन पहले अपलोड किए हुए वीडियो में बोला था कि अब वो एक नया सच सामने लेकर के आएगा, एक नई सच्चाई बताएगा, जो कि वो हमेशा ही बोलता है लेकिन वो कभी लाता नहीं है। एंड लोगों से वो टाइम मांग रहा है कि लोग मुझे टाइम दें, समय दें, ताकि वो वीडियोस में दिखाए जाने वाले जो सबूत है उसे इकट्ठा करे। एंड वो कोई क्लिप दिखाएगा, कुछ पिक्चर्स दिखाएगा या कुछ और होगा, कोई पेपर होगा, जो भी होगा वो सब वो बहुत जल्दी अपने ही चैनल पे अपलोड करने वाले हैं। तो <laughs> मतलब बेसिकली आप एक तरह से ये सोच लो कि टाइम टू टाइम ये बंदा जो है ना, ये टाइम टू टाइम बदलते रहता है। मतलब जब Ibrahim फैमिली से पैचअप करना हो, जब Ibrahim फैमिली से कुछ चाहिए हो, जब Ibrahim फैमिली से कोई मतलब हो, तो उनके कहने पर अपने वीडियोस को ये प्राइवेट कर देता है, डिलीट कर देता है। एंड जब फिर कुछ हो गया, आपस में झगड़ा हो गया या फिर कुछ अनबन हुई, then फिर धमकी भरा एक वीडियो या फिर डराने के लिए एक वीडियो के सबूत के साथ में लाऊंगा, इसके साथ में लाऊंगा, उसके साथ में लाऊंगा, वैसा वीडियो ये डाल देता है। तो फिर से ज़रूर कुछ ना कुछ हुआ होगा Ibrahim फैमिली के साथ, इसी वजह से ये आमिर जहांगीर के बोल है कि वो बहुत जल्दी सबूतों के साथ एक वीडियो लाएगा। मुझे तो ये चीज़ लगता है Ibrahim फैमिली के लिए कि इनकी जो इसके साथ में बॉन्डिंग है या जो बातचीत है, इन्हें अब थोड़ा सा बैकआउट कर देना चाहिए। मतलब जो इंसान बार बार आपके बारे में इतनी बातें बोल रहा है, आपकी इज़्ज़त की धज्जियाँ उड़ा रहा है, जो कि आपकी धज्जी ऑलरेडी उड़ी हुई है, लेकिन फिर भी आप उसके पास में हाथ पैर जोड़ते हो, उससे कहते हो कि वीडियोस डिलीट कर दो, हमारी असलियत सबके सामने मत लाओ, हम तुम्हें इतने पैसे देंगे, ये देंगे, वो देंगे, एंड फिर कुछ टाइम के बाद वो इंसान फिर पलट जाता है, फिर अपना ही रंग रूप दिखाने लगता है, फिर आपका वीडियोस ला करके पब्लिक करता है। तो वैसे रिश्ते से दो कदम पीछे ले लेना ही सही है। वो कहते हैं ना कि दूध का जला हुआ छाछ भी फूक फूक करके पीता है, वही कहानी है इनकी कि इतनी बार आमिर जहांगीर ने इनके ख़िलाफ़ बोला है ना मीडिया में, वीडियोस में, कि इन्हें अब उससे अपना रिश्ता थोड़ा पीछे कर लेना चाहिए कि तुम्हें जो वीडियोस डालना है तुम डालो, तुम्हें जो असलियत दिखानी है वो तुम दिखाओ। अगर उसमें सच्चाई होगी तो लोग बिलीव करेंगे, सच्चाई नहीं होगी तो लोग ऑटोमेटिकली बिलीव नहीं करेंगे, because इनके अंधभक्त तो इतने भरे पड़े हैं कि कुछ भी कह लो कोई बिलीव करेगा ही नहीं। मैं Ibrahim फैमिली की कोई चहीती नहीं हूँ, मुझे तो Ibrahim फैमिली में से एक भी पर्सन खुद पसंद नहीं है, लेकिन मैं उनके ऊपर रिएक्शन वीडियोस बनाती हूँ, उनके व्लॉग के अकॉर्डिंग मैं पॉडकास्ट बनाती हूँ। इसका ये मतलब नहीं है कि आप किसी भी इंसान की मतलब किसी भी इंसान को बार बार धमकी देते रहो, उससे पैसे वसूलते रहो और जब अपना काम निकल जाए then फिर अगेन धमकी दो कुछ पैसे पाने के लिए। ये जो ट्रिक है ना, ये गलत है। अगर आपको उनकी असलियत ही दिखानी है तो आप अपने पूरे चैनल पे उनकी असलियत बताओ, जो कहानी है, जो आपको पता है वो सारी चीज़ें बताओ। ये क्या है कि बाद में वो मुझे पैसे दे देगा तो मैं उस चीज़ को डिलीट कर दूँगी। हमारे पास भी तो बहुत सारे कमेंट आते हैं, हमें भी बहुत लोग कहते हैं, बहुत सारी धमकियाँ मिलती हैं, हम तो कोई वीडियोस डिलीट नहीं करते because हमें उनसे कोई मतलब ही नहीं है, ना हमें उनसे कोई पैसे मिलने वाले हैं, ना हम उनको कोई पैसे देने वाले हैं। लेकिन इनका क्या है ना, इस आमिर जहांगीर का यही है कि जब उनके तरफ से कोई पैसे मिल जाए या फिर कोई फेवर मिल जाए तो ये उसके ऊपर के सारे वीडियोस डिलीट कर देते हैं एंड फिर जब काम निकल जाता है then फिर से प्रॉपर वीडियो बनाने लग जाते हैं। तो यही होता है अपने और पराए में फ़र्क। हम लोग Ibrahim फैमिली के ना तो कोई अपने हैं और ना ही पराए हैं, हम उनके व्लॉग्स के अकॉर्डिंग अपना रिएक्शन वीडियो शूट करते हैं, लेकिन उनके खुद के अपने फैमिली मेम्बर्स जो है, खुद का अपना परिवार जो है, वही उनके पीठ पे छुरा भोंक रहा है। और अब तो वो सामने से छुरा भोंक रहा है, पहले तो पीठ पीछे भोंकता था, अब तो सामने से छुरा भोंक रहा है। तो एक मैसेज Ibrahim फैमिली आप सभी लोगों के लिए है कि ऐसे रिश्तों से दूर रहने में ही बेहतर है। ऐसे रिश्ते आप ना ही बनाए तो अच्छा है, वरना आगे चल कर के प्रॉब्लम आप ही को होगी। हमारी तो कुछ होनी जानी नहीं है, जो सिचुएशंस आप लोगों को सामना करना पड़ेगा इन फ्यूचर वो आपको ही करना पड़ेगा। तो इसी इंतज़ार के साथ कि आगे क्या सच्चाई खुलने वाली है Ibrahim फैमिली की आमिर जहांगीर के नए वीडियो में, मैं आप लोगों के साथ ये पॉडकास्ट यहीं पर एंड करती हूँ और इंतज़ार करिए कि वीडियोस में क्या क्या सच सुनने को मिलेगा। एंड ऑलरेडी जाहिर सी बात है कि उसके ऊपर अनदर पॉडकास्ट ज़रूर बनाऊंगी। तो बस आज का ये पॉडकास्ट यहीं पर एंड करती हूँ, मिलती हूँ आप लोगों से नेक्स्ट पॉडकास्ट पे। वेल गाइस, आप लोग मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको ये रिएक्शन वीडियो और पॉडकास्ट कैसा लगा। एंड मेक श्योर चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन हिट करिएगा एंड वीडियो को लाइक एंड शेयर तो ज़रूर कर दीजिएगा। तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए।